यूं तो आपने ग्रहों और राश्यों का हमारी लाइफ में बड़ा प्रभाव पड़ता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपके जन्म के दिन का भी आपकी लाइफ पर बहुत बड़ा असर पड़ता है जी हाँ शास्तुरों के मुताबिक आप जिस दिन पैदा होते हैं उससे ही आपके किस्मत और सोभाव की जुड़ा होता है आज हम आपको दिन के अनुसार बताएंगे कि किस दिन पैदा होने वाले लोगों के किसमत बहुत अच्छी होती है या फिर किस दिन का प्रभाव क्या पड़ता है तो चलिए बताते हैं कि हमारे इस ख़बर में आखिर ऐसा खास क्या है हम आपको बता दे कि हपते के हर दिन का एक खास महत्व होता है जिसे सब को जरूर जान लेना चाहिए ताकि आपको भी पता चल सके कि आपके बच्चे की किसमत या फिर आपकी किसमत क्या कहती है आपको बता दे कि हर किसी किसमत एक जैसी नहीं होती है ऐसे में आपको अपनी किस्मत खुद बनानी पड़ती है लेकिन आपके जन्म का दिन आप पर बहुत ही ज़्यादा असर डालता है तो अब हम आपको बताते हैं कि आपका जन्म दिन आपके लिए क्यों खास है पहला सोमवार इस दिन जिस बच्चे का जर्म होता है उसके लाइफ में परिशानियों का वास होता है जी हाँ वो पूरी लाइफ परिशानियों से जूचता रहता है साथ ही आपको बता दे कि इनका स्वभाव बहुत ही ज्यादा मीठा भी होता है और यही वाज़ा है कि यह अपनी परिशानियों को जग जाहिद नहीं होने देते हैं ऐसे में यह हमेशा खुश ही रहते हैं दूसरा मंगलवार मंगलवार को जर्म लेने वाले बच्चे का स्वामी मंगल होता है जी हाँ इनकी राशी ब्रिश्चत और मेश होती है ऐसे में ये बहुत ही बहादूर होते हैं आपको बता दे कि यह जिस भी काम को ठांते हैं वो पूरा करके ही मानते हैं यह कोई भी काम बीच में छोड़ना पसंद नहीं करते हैं इसे दिन पैदा हुए बच्चे काफी बहादूर और निर्णय करने में सक्छा माने जाते हैं इनमें नित्रितों के छमता बहुत ही ज्यादा होती है तीसरा बुद्वार बुद्वार के दिन पैदा हुए बच्चों के किस्मा बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है साथ ही बुद्वार को पैदा होने वाले बच्चों की राशी मकर या फिर कन्या राशी होती है इनमें बात करने की छमता बहुत ही ज़्यादा होती है ये अपने बातों सो लोगों को अपनी तरफ आकर्शित करने की छंता रखते हैं इन्हें राजनिती या फिर कला के छेत्र में अपना केरियर आजमाना चाहिए इसके साथ ही इनका सोभाव बहुत ही मधुर किस्म का भी होता है चौथा, गुरुवार गुरुवार के दिन पैदा होने माले बच्चे किस्मत के धनी होते हैं इस दिन पैदा हुए बच्चों की राशी धनू या फिर मीन होती है इनमें मैनद करने की एक अलग ही ललक देखने को मिलती है ये थोड़े से स्वार्थी भी होते हैं लेकिन ऐसा होना इन्हें अपने ही कामू में सभलता दिराता है। बता दें कि इन्हें हार बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है। ऐसे में ये जीतने के लिए कुछ भी कर गुजर जाते हैं। पाचवा, शुक्रवार, शुक्रवार के दिन पैदा हुए बच्चे, बहुत ही खोबसूरत होते हैं। ये अपने बैक्तितों से ही लोगों को अपनी तरफ खीच लेते हैं। आपको बता दे कि ये लोग काफी चंचल सोभाव के भी होते हैं। शरारत करना, तो इनका खानदानी पेशा होता है, इन पर शुक्रगरा का खास प्रभाव रहता है, जो कि इन्हे और भी खास बनाता है। छठा, शनिवार, शनिवार के दिन पैदा होने वाले बच्चे मकर राशी या फिर कुम्ब राशी के होते हैं, इन पर शनी की कृपा बनी रहती है, ये अपनी लाइब अपने हिसाब से ही जीना चाहते हैं, जिसकी वज़ा से इन्हें कोई भी रोग टोग पसंद नहीं होती ह ये जिस भी काम को अपने हाथ में लेते हैं, उसे बहुत ही परफेक्शन के साथ पुड़ा भी करते हैं, सात्वा, रविवार, रविवार के दिन पैदा होने वाले बच्चे सिंग राशी के होते हैं, इनका ग्रह सोरे होता है, इने घूमने फिरने का बहुत ही ज्यादा श भूमने में ही निकलती है। ये काफी नीडर सोभाव के भी होते हैं। नेक्स्ट नाइन स्प्रिचुल के रिपोर्ट